Hello friends, welcome back to my channel. स्वागत है आप सभी का मेरे super lokgeet channel में। दोस्तों कैसे हो आप सभी? I hope आप सब अच्छे होंगे, उम्मीद करते हैं। तो गाइस आज की इस video में हम बताने वाले हैं लड़का होने के बेहद खास लक्षणों के बारे में, जो कि काफ़ी प्रचलित भी हैं और काफ़ी सही भी साबित होते हैं। तो दोस्तों चैनल पर पहली बार है, चैनल को सब्सक्राइब करें, साइड में बेल आइकन बटन को प्रेस करें मेरी आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए। वीडियो में एंड तक जरूर बने रहें, वीडियो आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग और यूज़फुल होने वाली है। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और ज़्यादा पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी करें, क्योंकि आपके लाइक से तो हमें बहुत खुशी मिलती है। तो दोस्तों हम लड़का लड़की में भेदभाव नहीं करते, हमारा कोई मकसद नहीं है लड़का लड़की में भेदभाव करना। हमारा वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ इतना है कि आप अपनी जिज्ञासा और उत्सुकता को कम कर सकते हैं। तो दोस्तों जान लेते हैं पहले लक्षण के बारे में। अगर आप प्रेग्नेंट हैं दोस्तों और आप जानना चाहते हैं कि हमारे गर्भ में जो बच्चा पल रहा है और हमारे, क्योंकि जब बच्चा गर्भ में पलता है तो अलग-अलग तरीके सिम्टम्स दिखाई देने लगते हैं और आइडिया लगाना बड़ा मुश्किल होता है कि ये लड़का होने का लक्षण है या लड़की होने का लक्षण है। तो दोस्तों ऐसे कुछ कमेंट भी हमें आ रहे थे, तो उनके बारे में भी हम बताना चाहेंगे, उन्हीं के ऊपर हमने ये वीडियो बनाई है। तो दोस्तों जान लेते हैं पहले लक्षण के बारे में। जी हाँ, अगर हमारे पास कमेंट आए थे कि हमारी आवाज़ बहुत भारी हो गई है तो इसका मतलब क्या हो सकता है प्रेगनेंसी में। कई हमें कहते हैं कि ये लड़की होने का लक्षण है, कई कहते हैं हमें लड़का होने का लक्षण है। तो दोस्तों उनको हम जवाब देना चाहेंगे, अगर आप प्रेग्नेंट हैं और आपकी आवाज़ में चेंजमेंट आ रहा है, बहुत ज़्यादा चेंज हो गई है और आपकी आवाज़ लड़कों जैसी हो गई है, आदमी जैसी आपकी आवाज़ लगने लगी है, भारीपन आ गया है और आपकी आवाज़ जैसे गले में खराश सी भी रहने लगी है, तो दोस्तों ये लड़का होने का ही लक्षण माना जाता है, जो कि हमारी दादी माँ हमें बताती हैं इस लक्षण के बारे में। तो दोस्तों दूसरे लक्षण की हम बात कर लेते हैं। दूसरा लक्षण कौन सा है? जी हाँ, अगर आपकी रीढ़ की हड्डी में बहुत ज़्यादा दर्द रहता है, आपके शोल्डर में बहुत ज़्यादा दर्द रहता है, आपका सिर जहाँ आप तकिया लगा के सोती हो पीछे का हिस्सा होता है उसमें आपको सुन्नपन लगता है, कभी-कभी बीच-बीच में सुन्नपन लगता है, आप जैसे ही लेटते हो कुछ टाइम के लिए और आपको सुन्नपन महसूस होने लगता है, तो ऐसा माना जाता है कि आपकी जो आने वाली संतान है वह एक लड़का ही पैदा होगा। दोस्तों ये लक्षण भी हमारी दादी माँ ने हमें बताया था, जो कि हमने पहले भी आपको वीडियो में बताया है कि हमारी एक दादी हैं, 70 साल की दादी हैं, वो हमें अपने लक्षणों के बारे में हमें बताती हैं, एक्सपीरियंस उनका हम शेयर करते हैं अपनी वीडियो में। तो दोस्तों नेक्स्ट लक्षण की हम बात कर लेते हैं। नेक्स्ट लक्षण ये है कि अगर आपके होठ एकदम फटे-फटे नज़र आते हैं और कालापन उन पर नज़र आ रहा है, गुलाबीपन आपका खो गया है और कालापन आपको नज़र आता है, फटे-फटे से भी रहते हैं, आप क्रीम वगैरह भी लगाते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन फिर भी आपको ध्यान से देखें काला कालापन नज़र आ रहा है, आपको मैल सा लगता है, तो दोस्तों ये लड़का होने का ही लक्षण माना जाता है। बात करते हैं नेक्स्ट लक्षण के बारे में। तो दोस्तों अगर आपको आलस नहीं आता है, बिल्कुल भी आपको नींद नहीं आती है और आपको आलस नहीं आता, आप एक्टिव रहते हो और काम करने का दिल करता रहता है बार बार आपका, तो ऐसा माना जाता है कि लड़के के टाइम पर एक्टिव रहते हैं और आपको नींद भी नहीं आती है, तो ये लड़का होने का लक्षण माना जाता है। दोस्तों बात करते हैं हार्ट बीट को लेकर के, नेक्स्ट लक्षण की बात करते हैं। अगर आपकी बच्चे की हार्ट बीट अगर आप अल्ट्रासाउंड वगैरह कराते हैं और आपके बच्चे की हार्ट बीट 140 से नीचे आती है, जी हाँ, अगर वो 140 से नीचे आती है या 140 ही आती है, तो ये लड़का होने के चांस होते हैं, लड़का होने की निशानी होती है।